देश की चीत इस बात पर निर्भर नहीं करती कि उसकी आर्मी कितनी बड़ी है बलकि इस बात पर कि उसके चासूस कितने अच्छे है अर्थ शास्त्र रचैता चानक के का मानना था कि दौलत औरत ताकत और किसी से बदला लेने की इच्छा ये चारों चीज़ें किसी को भी तोड़ने और उनके रास जानने के काम आ सकती है अगर आज वो जिन्दा होते तो वो पांचमी चीज़ भी चोड़ देते हमारा फोन इसलिए तो सरकारे भी फोन टैपिंग को हत्यार की तरह इस्तेमाल करती है अगर सीक्रेट छुपाए जा सकते तो ये इंसानी दिमाग कभी इतना शरार्ती ना होता अगर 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 ना होता डेटेक्टर मिस्टर गोनेश आँ बोल रहा हूँ मेरा नाम तिरू मलाई है मैं तुम्हारे ससूर का दोस्त हूँ जी बोलिए सर कोई मेरा फोन टैप कर रहा है सर फोन टैप करना इतना असान नहीं है सेंट्रल गवर्मेंट के कुछ आईटी और आईपी एजनसी और स्टेट का इंडेलिजन्स डिपार्टमेंट सिर्फ इने के पास इजासत है क्या आपको फोन के दौरान किसी तरह का शोर सुनाय देता है नई बैटरी जल्दी जाती है नई सर क्या फोन गर्म होता है नहीं सर शटडाउन होने में वक्त लगता है नहीं डरने की कोई जुरूद नहीं आपका फोन कोई टैप नहीं कर रहा सल्वम अंदर आओ ये वी वी आईपी नंबर की टैपिंग तुम्हें इसलिए दे रहा हो क्योंकि तुम भरोसे मंद हो समझ गया सर तुम्हें बहुत कुछ सुनने को मिलेगा पर ध्यान मत देना हमें जो जानकारी चाहिए अगर वो मिल जाए तो मुझे फोन करना जी ये टॉप सिक्रिट है जो सुनोगे वो आँखों में नजर नहीं आना चाहिए सर असाइनमेंटस एलबं को दे दिया है सर वो बहुत दिमानदार है हां लेकिन हमें किसी पर यकिन नहीं उस पर नजर रखना सिर्ज फो सर स्षाल एर टेल वड़ा फोन बीसनेल, नोडल ओफिसर्स को पहुचा तो, ये सर सर, पंदर से कम में हो जाए तो अच्छा है, कवी का स्वाध ही अलग है, आजकर जज फोन पर बात करने से कत्राते हैं, नेता के लिए पांस साल, और हम जैसे आई-एस ओफिसर के लिए तीस, मेरा फोन कोई टैप नहीं कर सकता, समझे? नहीं समझे? वो कैसे? क्या हम मिलकर बात नहीं कर सकते? जैसे तुमें बुलाया, वैसे सबको बुला लूँगा है. प्लान तो ठीक है, और बिना फोन पर बात किये, मैं कैश कैसे दूँगा? सुबह के वक्त कार लेकर जाना, उसे बीच के लाइट हाउस के पास खड़ा कर देना, अपने ड्राइवर से कहना कि वो इस नमबर से इस नमबर पर फोन करें, इस नमबर से कोई और फोन नहीं होना चाहिए, मेरा आपनी वहाँ पहुँच जाएगा, चावी लगी छोड़ देना, वो तुम्हारे ड्राइवर से कोई बात नहीं करेंगा, वो कार स्टार्ट करेंगा, और वहाँ से निकल जाएगा, वो कार क्यों ले जाएगा, अरे इतना डालच मत कर, तू मुझे दस करोड़ दे रहा है, और तेरे पास एक कार खरीदने के लिए पांच लाग तक शुफ्ट की दिक्की बढ़िया रहेगी, नमबर प्लेट की ज़रोत नहीं, लाल रंग बढ़िया रहेगा, उस पर गटियां दो जार की हो, तो काम आसान हो जाएगा, ठीक है, ए मादवन, अंकल, ये मेरी बहन का बेटा है, इसके आते ही मुझे दस करोड़ का फाइदा क्या तुम इसे अपने बिजनस में शामिल करोगे? इसके आने से मेरा दस करोड़ का नुकसान हुआ है, देखिए, आप कहें तो एक और कार खरीद दो, मुझे छोड़ दीजे, ठीक है, छोड़ दिया, ओड़ी या बीएम डबलू जो पसंद हो वो ले लेना, अरे पाटनर एक लाल रंकी स्विफ्ट कार खरीद दो, और उसमें दस करोड़ डाल देना, सुबह के वक्त उसे लाइट हाउस के पास खड़ी कर देना कार मेने लगा दी है, कार महीं रहने दो मेरा बंदा आ रहा है, ठीक है आदमी जाना पहचाना लग रहा था सर, वो हमारा ही आदमी इस उप्रेशन के लिए उसका चैरा देखते ही समझ गया था सर तुम घर जले जाओ कहां चुपायें से, तुमारे घर पर दस करोड घर पी रहूँगा तो हार्ट अटेक आ जाएगा तो फेर? माल चुपाया नहीं जाता, बल्कि बाटा जाता है हम एक एक लाग के बंडल बनाते हैं और जान पैचान की दुकानों पर छोड़ देते हैं और हमें जरूरत पड़ी तो? ये नदी बहती रहती है किसी भी वक्त स्ट्रॉ लगाओ और माल खीच लो अंकल कार गायब है भी ये कह रहा है कि आपकी कार गायब है अरे उसका दिमाग खराब है 10 मिनट पहले जो कार आई है मैं साइन करके ओडर सुबे तक भेज़ दूँगा तुमारा दिमाग खराब है इतने अच्छी प्लाइनिंग के बाद भी कार गायब हो गई इसका सीधा सा मतलब है इंटेलियंस के लोग हमारे उपर नजार रखे हुए है इसलिए हमारी कार जब्ट कर दी गई है सर दस करोड ही तो है भूल जा आगली डिल में कमा लेंगे जा जल्ली से फाई ले करा सर हमारे घर के आगे एक लाल कार खड़ी है जिसमें चावी लगी काम धमाम गनेश मूर्ती भी ऐसे ही पकड़ा गया था उसने लगबख 14 एमेले से बात की है हरे का रिकॉर्ड है वासंती लगता है कल तक मदरी निकलना पड़ेगा कोनार रेस्टरान से थोड़ा सब मीट भेज देना इसका बुरिया बिस्तर बांदो यह मन्हूस है दस करोड के साथ मेरी पोस्ट भी खा गया यहां हर कोई मजे कर रहा है तुम्हारी क्या परिशानी है इमानदार हूं सर डिपार्टमेंट में दो तरह की कम्यूटी है पहली करेप्ट दूसरी ओनेस्ट करेप्ट करेप्ट कहीं से भी रिश्वत ले सकता है ओनेस्ट करेप्ट रिश्वत का सोर्च छुपा कर रखता है सर सच में इमानदार हूं तब तो सबसे बड़े चोर बनोगे मौका मिला तो सबको बेचकर खा जाओगे आयम ओनेस्ट करप्ट मिनिस्टर मुथो पांडी पकड़ा गया वहों पांडी भूपांऑ आए आए अरे क्या हुआ खराब कर दी बस एक सेकंड अच्छी लग रही हूँ ना बस एक सेकंड फेस्बुक पर अप्लोड कर देती हूँ पोस्टिंग अब खराब कर सकते हो तुम्हारा हस्पेंट मैं हूँ या फेर ये फेस्बुक आओ जानू को बुरा लग गया तुम मेरे हस्पेंट फेस्बुक मेरा बॉइफ्रेंट तो इतना सजना सवरना फेस्बुक के लिए है बेवकुफ हो क्या आज क्या है तुम्हें याद नहीं आज 26 अक्टुबर देखों तो क्या है हाँ आज के दिन तो भगवान मुर्गन को सोने के रत पर घुमाया जाता है जए हो जए हो बहुत हो गया मैथिस सही कहती है मर्दों को गंदे जोक और बदवास फिल्मों के नाम अच्छे से याद रहते हैं लेकिन अपनी बीवे का जनम देन याद नहीं रहता ओ दते रिक और सुंतर लगोगी मम्य पापा का है वो दोनों मंदिर गए हैं और कहकर गए हैं कि तो मुझे दिनर पर ले जाओ तो फिर पहला दिनर यहां और दूसरा दिनर पाहर है इस रोड पर कोई फाइस्टार होटेल है मैं एक इमानदार पुलिस ओफिसर हूँ जिसे पीएफ काम चलाओ फिर तो मुझे रिश्वत लेने वाले ओफिसर से शादी करनी चाहिए थी क्या हुआ है देखो टू फिफिटिसीक्स लाइक्स मिल गए है तेरी अधे एई मुझे पर गुस्सा आ रहा है नहीं जसने फेस्बुक बनाया और करोड़ो कमाता है उस पर मतलब फेस्बुक का मालिक अरे का यह का मालिक पूरी दुनिया उसे मानती है तुम कितने पिछले हुआ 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 है और तुम कुछ ज्यादा यह ओट रही हो मौतरमा देख लेना एक दिन तुम सिर्फ पकड़ कर बोलोगेगी ये फेस्बुक क्यों बनाया है अब चलो गुस्सा थूको यहाँ से चलते हैं सर जी अबने मुझे अलग से टेबल बुक करने के काह था मैं लाइट ऑन करता हूं है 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 तुम सब आयों इस रियल सप्राइज अच्छली सारे फेस्बुक फ्रेंज को यहां बुलाने का आइडिया तुमारे पती का था अच्छा हुआ ना अच्छा हुआ ना थांक्यू सो मच लेकिन इन्हें इन्वाइट कैसी किया तुमारी दोस्त मैं थी है ना सिग्रेट रखने के लिए थांक्स सतीश तो लोग शुब करो नहीं बस तो ही दिर में जॉइन करता हुआ इतना सारा खर्चा क्यों मैंने एक बहुत बड़े बिस्निसमैन पर एक चोटा सा हैसान किया है तभी मैं सोचू तिखाने के दाथ और खाने के दाथ अलग क्यों है अरे वो क्या पी रहे हो ये देखो विलायती ये है एलेकिस हर महीने एक नया बिस्निस करके छोड़ना और पकड़ना इसकी खासियत है और ये है सतीश बेचारा जब इसकी बीवी इसके बच्चे लेकर भाग गई तो इसे अपनी बीवी पर गुसा नहीं आ है बलकि दोश इसने टेकनोलोजी को दिया ये है मारी इसने पुलिस की नौकरी मेरे साथ जॉइन की थी और फिर छोड़ दी क्योंकि इसके हिसाब से इस जॉब में इमानदारी की कोई जगा नहीं है अरे कहां से लाया ये एक बड़े बिस्निस मैन पर छोटा एहसान शुरू करो मैंने अपने दोस्तों से कभी कुछ नहीं छुपाया पर अब छुपाता हूँ खास कर जब से मैंने लोगों की जासुसी शुरू किया मैं किसी पर यकी नहीं कर सकता आज जो मिनिस्टर पकड़ा गया ना तुमारा डिपार्टमेंट चामेल अगया अरे बड़े लोगों का काम है हमारा क्या लेना देना तू फोन टाप करता है या नहीं हमें भी तो कुछ एक्सपिरियेंस बता ये तो असली मसाला है जासुसी बहुत ही गंदा काम है हर एक वियाईपी अंदर से कुछ और है और बाहर से कुछ और है पूरी दुनिया डबल स्टांडर्ड तुमने भी शुरू कर दी क्या अरे नहीं मेरे लिए नहीं मेरे भाई के लिए इसने उसे भी बिगार दिया है देखो बाहर ख़ड़ा कैसे लार टपका रहा है शराबी सब सामने आ जाएगा कभी अपनी जासुसी करके देखो तब भी ऐसी ही बदबुआएगी कभी अपनी बाचीत को रेकॉर्ड करके देखना तुम्हारा दिल कुछ और कैगा और सुबान कुछ और तु ऐसा क्यों नहीं करता अपने माबाप की पीवी की या हमारी जासुसी कर करके तो देख, तब तुझे पता चलेगा कि हर कोई दोहरा है क्यों इसकी फैमिली बरबाद करने पर तुला हुआ है सेलवम, अर्जेंट काम है, जल्दी आफिस पहुंचो ब्लैक शिप को ट्रैक करो मुझे ये जानना है कि वो इस वक्त कहा है और किस के साथ है ठीक है सर, शादी के पहले मैंने तुम्हें बताया था ने यही पुलिस की नौकरी है अभी डाइम नी ये बाद में बाहर में जाओ सर, उसका सेल फोन स्विच आफ है सुबह तक कोशिश करते रहो हेलो, सर घर पर है वो घर पर नहीं है मरी मत्थू बोल रहा हूं, सर घर पर है नहीं, वो घर पर नहीं है हाई मैम मुझे एक अर्जिन कॉल आने वाला है, तुमसे बात नहीं कर सकती तुम फोन रखो, वाट्साब करो मुझे अभी सिगनल वीक है मैम तुम्हें बात करनी है या नहीं ठीक है बोलो, बोलो ना तो, वो का है क्यों ताकि अंदाजा लगा सको कि हम कितनी तेर बात कर सकते है सुभा तक कर सकते है दिल्ली से तीन लोग मिलने आये हैं उन्हें महाबलीपुरा में मेरे नाम पर एक और गेस्टाउस है वही सब ठेहरे हुए है मंगई अमा गेस्टाउस इकना साही कैसे किया तुम्हें मैं तुम्हें प्यार से मैम क्या कर बुलाता हूँ तुम्हारा अस्बंड जरूर तुम्हें मंगई पार सर मंगई अमा गेस्टाउस में दिल्ली वाली पार्टी पर तुम्हें कैसे किया तुम्हारा अस्बंड वागई भाका के बुलाता है ला वाइल्ड गेस्टा बढ़े तेज हो तुम्हार ये मीठी मीठी बाते सुनने के लिए ही तो जाग रही हूँ बस ऐसे ही बोलते रहो वैसे भी वो तो पीकरी कर आएगा आएगा और बैट पर लेट जाएगा भगवान ऐसे गलत मैच बना कर रुमांस खत्म कर देता है कल मैंने एक सुन्दर सी साड़ी पहन कर उससे पूछा कि मैं कैसी लग रही हूँ उसने कह दिया सूपर्ब फिर मैंने जल्दी से उसकी आँखों पर हाथ रखकर साड़ी का रंग पूछा बता नहीं पाया वो शादी के बाद बच्छा पैदा हुआ और उसी दिन रुमांस खत्म अब तो उसे सिर्फ पहसा शोहरत और नाम चाहिए आधे से ज्यादा लोगों को तो यहीं नहीं पता कि रुमांस और उसमें क्या फर्क है अब इन्हें कौन बताए के रुमांस क्या होता है एक दूसरे के करीब आना मीठी मीठी बाते करना और बाते करते हुए एक साथ हसना पर मेरा पती तो ऐसा है कि आते ही शुरू हो जाता है तुम्हें पता है, तुमने जो फेस्बूक पे मेरी फोटो लाइक की थी ना, आज मैंने वही साड़ी पहनी है मैम, आप चाहे कुछ भी पहनो, मैं आपको प्यारी करूँगा सच में? आप किंती भी गिनोगी, तो वो भी ऐसा लगेगा, जैसे इलिया राजा का म्यूजिक सोच लो, अभी शुरू हो जाओंगी प्लीज वन तू वावा त्री सुपब फूर बस करो, मैं भी बोर हो गई तुमने गाना क्यों बंद कर दिया? क्या? तुम मुझे पागल कर दोगे ये सब तुमारी खुबसूर्थी का दोश है ये तना अच्छा बुलवाता है मुझसे एहे, एक जवान बीटी की मा हूँ मैं अरे बीटी की मा हो तो क्या हुआ? मा भी तो एक और अरती है ये तो भगवान का गिफ्ट है तुमसे बात करके तो लगता है कि मैं दिन बर दिन जवान हो रही हूँ तुम्हारी खुशी के लिए आजकल मैं रोज नई साड़ी बहन कर फेस्बुक पर फोटो डालती हूँ सच-सच बताना बताओगे न क्या मैं तुम्हारी अगेली दोस्त हूँ या मेरी जैसी और भी दोस्त हैं तुम्हारी सच जानना चाती हो मेरी से अच्छे बहुत सारे लोग हैं जो इस कामों में पढ़ते हैं एच टीवी पर इलमाई राजन शो आता है उसके बारे मैं बताने लगो तो तुम चौक जाओगी अगर कुछ सुन्दर लड़की होती है न तो उसकी पांच दिन स्यादार यार से लोती है विश्वास नियों तर लाइन पर हो मैं अभी एक दोस्त को कॉन्फरेंस में लेता हूँ जिसने यह सब बुकता है कहां का ग्लोस अप यखीन नहीं होता कल कॉन्फरेंस कॉल में उसी के मूँ से सब उगलवाऊंगी अब नींद आ रहे है ओके टाली, you go back to sleep ओके बेबी, take care मुझे तो लगा था ये सारी चीज़े फिल्मों में होती है पर अब टीवी पर भी कॉन बताई के रुमैंस क्या होता है एक दूसरे के करीब आना, मिठी मिठी बाते करना और बाते करते हुए, एक साथ हसना क्या करे हो? एसे क्यो सूंग रहे हो तुम भी ना सीको तु रुमैंस क्याते है आज बड़े रुमैंटिक हो रहे हो बात क्या है, फिर टाइम पस क्यो करना, शुरू हो जाए तुम भी ना बहुत देज हो आराम से सर आओ बेठो ठीक है सर बेठो रात का ऑपरेशन अच्छ रहा लोगों ने काफी तारिफ की है ये दोनों आई जी हैं, गोपाल सेमी और मिल्टन सर ये मेरे बैच मेट हैं, अगले साथ सालों में ये डी जी पी की पोस्ट पर पहुँच जाएंगे जिसे हमें रोकना है पुलिस की ड्यूटी के अलावा सारे कामों पर धिहान है उनका किस से बात करते हैं, किस से मिलते हैं, कहां जाते हैं, सब कुछ रिकॉर्ड में होना चाहिए सर, प्रिंसिपल सेकरेटरी पॉमिशन? पंदरा दिन से ज़्यादा लगे तो चाहिए होगी तब तक हम कुछ भी कहकर टाल सकते हैं इसमें मेरी ओफिशर अपरूवल नहीं होगी सर, यहां हर कोई आपसे डरता है एक बार मेरा इंट्रो करवा दो, बाकी मैं समालूँगा वो पहले ही कर दिया है सल्वम, यह बात लीक नहीं होनी चाहिए नहीं तो मैं तुम्हें बिल्कुल बचाना ही पाऊंगा क्यासी वर्मलेटी, हम दो दोस्त हैं तुम इतनी पाऊवरफुल सीट पर बैठे हो, तुमसे मिलना तो बनता ही है सित, तुम्हारा नाम क्या है? सल्वम, जब मैं मदुरई में था तो यह वहाँ कैम इंस्पेक्टर था तुम्हें बात करनी है यह नहीं कभी अपनी जासु सी करके देखो, तब भी ऐसी ही बदवाएगी क्या प्राइब करना तुम्हें ट्रू कॉलर पर तेरा असली नाम क्या है मंगाई करसिया ओ अपनी मैडम के नाम पर सिम ले रखा है क्या हुआ आज काम का कुछ ज्यादा ही प्रेशर है इतना मत सोचा करो खाना खाओ तुम लोग एक ऐसा कफल हो जो चार साल से अलग रह रह रहे हो और इस शो में तुम लोग साथ में होने वाले हो तुम रो सकती हो ना अब भास क्यों रही हो तुमा तुमा सर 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 पोशिश कर दिया अगर काम की नहीं है तो टाइम क्यों खराब कर रहा है देखने में तो ठीक है सर तो उससे पूछ के आज चलावा देपाएगी बोग पूछनी है कैसा चलावा जैसे हम सपनों को फूरा करने के लिए अपने भगवान को चलावा देते हैं खुछ पैसा ही देखने में तो ठीक है सर तो उससे पूछ के आज चलावा देपाएगे शायद यह कोई पुराना विक्टिम हो सकता है कोई भी हो उसकी खाल उतार देंगे देखे सर वाई क्लीप है अलो अरे यह वोच के सीम लग रही है आकिर हो क्या रहा है अगर एक भी आडियो लीक हुआ तो समझ लो सब बंध हो जाएगा अरे मैडम यह चैनल चलेगा कैसे अगर मैं सबको ऐसे छोड़ दूँगा रोड पर पड़े कच्रे से भी तो हम अपने आपको बचा करी चलते हैं ना तुमने से नमर को ट्रेस किया हलो वो इस क्वालिटी मस्त है ना एए कौन है तो मीडिया से पंगा मतले बच नहीं पाएगा सुन तेरा ओपनेंट चैनल मुझे बचा लेगा अगर यह आडियो उन्हें मिल गया तो तुझे बारा करोड का उफर है दो करोड का डिसकाउंट सुचने का वक गया हाँ बोल या ना बोल हाँ बोल दो इसे हाँ कहां पहुँचा रहा है सुन ध्यान से सुन दो हजार के नए नोट बंडल बना अच्छी तरह से एक नए स्विफ्ट कार खरीद और सब डिक्की में डाल दे अगले पांच मिनट में तुझे तेरे हार्ड ड्राइव मिल जाएंगे गैरंटी क्या है ए तु क्या दुकान में टीवी खरीद रहा है गैरंटी चाहिए तेरे ओपोनेंट चैनल पैसा लेकर खड़ा है ने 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 मुझे यकीन है मुझे यकीन है सिनिमा का दर्वासा देख रहा है जी हां सर वो बिल्कुल मेरे सामने ही है जाबी लगा कर निकला ओके सर ए ए कैमरा तयार रखा कोई न कोई तो कार लेने आए गई न बस एक पर उसका चेहरा देख जाए फिर देखना में क्या करता हूँ सर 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 वो टोवाली कार लेकी जा रहे है शटा कार में पैसे रखे हैं मैं ऐसे रह के इंस्पेक्टर को जानता हूँ मैं देख लूँगा ठीक है सर सर मैं मनी बोल रहा हूँ कैसे हो सर सर मेरे दोस्त ने गलती से अपने कार एचेस सनमा के आगे घड़ी कर दी थी और आपके लोगों से उठा कर ले गए है हाँ सर बताए हमारे टोविंट्रक तो यही है आज तो कोई भारनी गया सर सर कुरियर आया है यहां रखो शाड़लीक्स यह कॉल्स अचाड़लीक्स यह क्या लगता है हम सब की बाते रिकॉर्ड की गई है इस कमरे में कैमरा किसे लगाया सर यह तो हमारे ओपोनेंट्ट चैनेन पर चल रहा है यह सभी ओडियोज शाड़लीक्स के नाम से लीक किये गए हैं लोगों में गुस्टा भरा हुआ है सुप्रीम कोर्ट के अनुसार सेलफोन की टैपिंग जासुसी और प्रावेसी को भंग करना एक अपराद है इस तरह के लिक्स को बढ़ाओ मिलना चाहिए क्या सर जॉर्नलिजम आखरी कगार पर है इस तरह के लिक्स ही तो जॉर्नलिजम को जिन्दा रखे हुए एक छुपा हुआ चेहरा ही तो सच को सामने ला सकता है सिर्फ 24 गहंटे के अंदर ही मेरे जिन्दकी पूरी तरह से तबाह हो गई मुझसे मिलने के लिए लोगों की लाइन लगी रहती थी लेकिन आज देखो मैं अपने ही घर में डर से चुपा बैठा हूँ क्यों कोई मुझे मार न दे मेरे बीवी बच्चे भी मुझे छोड़ कर चले गए दस करोड गए मुझे कोई गम नहीं बस वो मारा जाना चाहिए उसे मारना ही आखरी अप्शन होता तो उसे मारने के सो तरीके हैं बिना किसी निशान छोड़े लेकिन उससे पहले मेरे कुछ सवाल है उन में से कितने के साथ जुड़े हो ये कैसा बेहुदा सवाल है क्या मतलब है आपका उन लड़कियों में से कितनों के साथ अफैर है ओ अफैर कितनों के साथ है इसे शोग भी दो तो भी ये मूने खोलेगा कोई बीस पच्चिस लेकिन उन सब मेंसे किसी भी लड़की का हाथ नहीं है एक आदमी है इसके पीछे पर ये कोई आम आदमी नहीं है जिस नमर का यूज किया वो वर्चुल नमर है वापस कॉल करो तो ये फॉरन वेबसाइट पर ले जाता है मुझसे बात करने वाला कोई भूत नहीं था एक आदमी है तो ये कार तुमारी है लेकिन तुमारी नहीं है आरसी मेरे नाम से है जब चाहिए हो तो बता देना तुमारे पास पहुंच जाएगी बिलकुल मक्खन है I am honest corrupt क्या? आज कल यहां हर कोई corrupt है तो सोसाइटी साफ कैसे होगी? हन जी रिटार होने से पहले में 50 करोड कमाना चाहता हूँ लेकिन इस रफ्तार से तीन महीने में ही पूरा हो जाएगा चिंता मत करो, सब एज़स्ट कर दूगा पता इस दुनिया में सबसे दुखदाई चीज़ क्या है? जब माली के सामने ही उसके पैसे पर कोई मसे लूटे एंज़ॉई तो ये तुम्हारा तो है, लेकिन तुम्हारा नहीं है बड़े से बिजनसमेन पर छोटे से इसान के बारे में बताया था ना? ये उसी का घर है, एक हजार रुपे दे कर उसी से किराय पर लिया है एक बात कहूँ, हम अपने घर में कितने सुकून से रहते हैं जो है, हमें उसमें खुश रहना चाहिए सोचो, अगर हमें उपर वाला ऐसी जिन्दीगी देना चाहता, तो क्या हम आज किसी अमीर के घर पैदा ना हुए होते? ठीक है, क्या हम यहां कभी आ सकते हैं? गेस्ट हाउस की तरह? ठीक है तुम्हें शादी शिदा ओरतें ज्यादा पसंद हैं? ऐसा नहीं है, लेकिन शादी शिदा ओरतों के कई फाइदे होते हैं और वो क्या है? तीन फाइदे हैं, पहला, वो शादी के लिए जोरनी देती दूसरा, शादी शिदा ओरतें आपका बैंक अकाउंट बन जाती है जहां से कभी भी पैसा निकाल सकते हैं लेकिन तुमने तो कभी पैसे नहीं मांगे? अगर मांगा, तो नहीं दोगी क्या? बताओ कितने चाहिए, अभी फोन से ट्रांसफर कर दूँगी और तीसरा, वो क्या है? कहानिया सुनना, कुछ पतियों की कहानिया तो बहुत मसितार होती है तुम्हारा पति आज कहा गया है? बैंककॉक बिजनिस? छोड़ो ये क्या पूछ रहे हो? हम सब को अच्छे से पता है, वहाँ क्या होता है? अभी किते बज़े? ग्यारा फोन रखो, बाद में करता हूँ बाद में फोन करती हो, फोन कट करो सुनो मम्मी पापा तो मारी बहन के घर गए है मैं माकेट जा रही हूँ, दर्वाजा खुला है मुझला है मैं मैं आइ है खावी कि अज़े है मैं मैं रहे है करी खावी कि अच्छे मारी नहीं आपकार रहते है जाल जाता है, आप सर्फ दिखावे के लिए एक बार मंगवाते हैं, मुस्कुराते नहीं आप, अब ठीक है, अलो, तो तुम मकान मालिक की बेटी नहीं, तुम तुम मेरे जैसे किरायदार हो, हाँ, हरे ये पता लगाने में आप, को एक हफता लग गया, और खुद को बड़ा पुलिस वाला समझते हो, चलो, गाड़ी निगला, तुम्हारी बहन खुबसूरत है, तो क्या मैं उनके खिलाफ केस फाइल करूँ, गलत ही तुम्हारी है, जाओ माफी मागो, I like him, देखो, इस आदमी के प्यार के चकर में मत पढ़ना, तो तुम दोनों को देख लूँगा, मू बंद कर, तुम कर्थी क्या हो? हाँ, अभी तो पढ़ाई खत्म की है, अब शादी का इंतिजार है, अब शादी करोगी, तुम से, तुम तु मुस्कुराते तक नहीं हो, पहले मुस्कुराना तो सीख लो, ओनेस्ट ओफिसर हो ना, यह रहे मेरे पेपर, तुमारे लिए दुल्हा ढूंदू? मेरे पापा भी तक नहीं ढूंद पाये हैं दुल्हा, क्यों, कोई कंडिशन है क्या? शादी की बाद पती से ऐसे बात करूं, मैं जैसे दोस्तों से करती हूं, जितने आये भाग गये. पे भगवाद, मेरे सारी मनों का मैं पुरी करना हूँ. ये मेरी तरफ से चड़ा देना, तुम्हारी सारी मनों कामना पूरी हूँगी. कामना है पूरी हूँगी ना? ये हलो, मुझे तो हसने को कहती हो, आज तुम्हें क्या हुआ? मैंने सुना है कि तुम्हारा यहां से ट्रांसफर हो गया है? सीधा पेड सबसे पहले करता है, एक साल में चौधा ट्रांसफर है. अब तो मुस्कुरा दो, ठीक है. क्यासा रहेगा, अगर मैं तुम्हारे लिए दूला ढूंड़ू? मैं आच्छी तरह जानता हूँ, तुम्हारे पापा दूला ढूंड रहे हैं, लेकिन तुम्हें दोस्त चाहिए. सही काना? दिदी, लगता है वो तुम्हें बाई बोलने के लिए खड़ा है. जारत इन के लिए बंद कर दूला ना, अकल ठेकाने आ जाएगे, तुम्हारे बेवकौफ गएगा. सर, लड़की इंतिजार कर रही है. आरे da मैं भहत प्राप्लब्लम हो गई है लो जिंदे की बोरिंग ऊजाती है. मेरे एक DSP दोस्त है उसकी बीवी किसी और के साथ फून पर बात करती है वो बीवी से पूछना चाता है पर कैसे पूछे उसे जाकर कहो कुल कर बात करने से ही मेरी जिंदगी खराब हो गई है और ते सोचते हैं कि किसी को कुछ भी पता ने पर बे वो शक करता है और वो चला क्या करती है और बात प्रे मानने को तेहार ने होती है जब मैं फोन करता हूँ तो बस घंटी बजने के बाद उठाती हो और अब पहली घंटी में उठा लिया ज़िए कैसे? क्या हुआ? इतने गुस्से में क्यू हो? कौन है वो? तुम्हे क्या फरक पड़ता है? मेर बॉइफरेंट है तुम्हे क्या करना है? इसके ने कल जिसने रात को ग्यारा बज़े फोन किया था और जिसे तुम्हे बाद में फोन करने के लिए कहा था वो मेरी जासुजी की? आज से हमारा पती-पत्नी का रिष्टा खत्म कल रात जब ये ग्यारा बज़े हुआ तो तुम्हे अभी तक मुझसे ये बाद छिपाई क्यों? शर्माती है कि मैंने तुम्हे प्यार किया और मैं तुम्हारी बीवी बन के रह रही हूँ मैं ऐसे जासुसपती के साथ नहीं रह सकती बाए हाँ मा हाँ बस अभी अभी आये हैं तुम अभी तक सोई क्यों नहीं ठीक है तुम सोजाओ मैं सुभा बात करती हूँ हाँ मा ठीक है अब तुम सोजाओ ये लो पानी हाँ मा ठीक है अभी बंद है इसलिए लोकेशन का पता लागाना मुश्किल है अकरिवार ये टावर नॉमर 24 से करेकेट था था इसलिए पूलिस टेशन के पास नुंगम मक्कम सर हेलो पीजाहट है वेज लाजवन अलव कापसिकम लास्टीस और थिन क्रस्ट प्लीस वेट सर अब अपाद्रस कन्फर्म करता हूं नंबर 15 वल्लूर कॉल स्टेट नूंगम मक्म येस चर्रेक्ट अथ कर्क्र्क्रश्ण देर क्यों हो गई बहुत आडर थे सर्थ अरे तुम अभी तक गई नहीं सर अपने सौ रुपए ज्यादा दे दे ठीक है चाओ अब बेवकूफ रडगा मुझे लगा कि मेरा दिमाग कमजोर हो गया पर अक्चली सौ रुपए वो मुझे ज्यादा दे गया चोड़ ना ये भी तो कितने लोगों को लुटते हैं मेरी बात का जवाब दो भूख लगी है खाने तो दो हम शादी कर लेते हैं तुम मजाग कर रही हो मुझसे शादी करो गया नहीं अब बस भी करो मैं सीरिस हूँ मजाग बंद करो यार इसका मतलब तुम जूट बोल रहे थे तुम सच में मजाग कर रहे हो ना देखो मुझसे पंगा मतलो अगर मैंने ठान लिया ना तो तुम्हें अपना बना कर ही छोड़ूंगी अच्छा मजाग था असी आई तुम्हें कैसे यकीन दिलाओं मैं सच में सीरिस हूँ देखो मजाग बहुत हो गया तो फिर मैं किसके लिए जिन्दा रहूँ देख लो लाइव देखो ड्रामा मत करो ड्रामा नहीं है लाइव है मुझसे शादी करोगे या नहीं दुनिया का सबसे बड़ा मजाक है शादी करना जा भाड मेच्या पूछ पूछ कर दिमोग का दही कर दिया हलो सर्थ हलो सर्थ प्लीज बैठी यह कोन है मेरी असिस्टेंट बाहर इंतजार करेंगी वेरी हाइफ प्रोफाइल साइबर क्राइम इसकी मुझे पूरी हिस्ट्री चाहिए वेरी अचट आपका जो भी खर्चा है उसका डबल दूगा आपके ले सब फ्री है सर मुझे केस सुलजाने में आपकी मदद चाहिए कौनसा केस एच टीवी क्याना क्या चाहते हैं इसमें हमारा हाथ है नहीं बस जानना था आपके पास कोई जानका रही तो केस किस ने दिया है मानी इसी जगा से में अपनी लाब के लिए सेकंड हैंड मशिनेरी खरीदूँगा मैंने सब कुछ तै कर लिया है ठीक है लेकिन आयरवेद और अलोपेथी को मिक्स करके देवाई बनाओ ऐसा क्यों? फ्यूचर में काफी डिमांड होगी सर लेवर डोनेशन काब होगा एकतिस लोगों के मरने के बाद तुम्हारा नंबर आएगा समझी हर हटे परेशान करना बंद करो यह तो बता दो कितना वक्त लगेगा वह गरो की कतिस लोग जल से जल मर जाएँ अब जाओ यहांसे इसका नंबर मिल सकता है? तुझे समझ में नहीं आता क्या? अरे सुनना उसके लिए थोड़े और पैसे लगेंगे यार तेरी तो मार्केट में बड़े इजज़त है उसने मुझसे एक भी डाकुमेंट नहीं लिया पांच लाख रुपए ऐसे ही पकड़ा दिये अरे सुन यह पैसा सलवं कभी तो हो सकता है यह बास समझ में नहीं आई उसकी शादी को 11 महिने होने वाले हैं लेकिन तेरा भाई अभी भी मुझसे फिशकरी बनवाता है मचली साफ करते करते मेरे हाथ दुखने लगे हैं बेटा, मैंने खुद मचली साफ की है फिर फिशकरी बनाई है जाओ खालो वो कभी अमीर नहीं बनेगा अगर अप नहीं कमाया तो कब कमाया रिटायर्मेंट के बाद लोगों ने शेहर में पाच-पाच घर बना लिये हैं इमानदारी से काम करोगे डिपार्टमेंट में सब इज़त करेंगे घर से बाहर निकलता हूँ तो मेरा सीना चोड़ा हो जाता है और तुम्हारे दोस्त का क्या हाल है? हाँ वो ठीक है मुझे छोड़ना नहीं चाहिए था मैंने तो कहा था तुमने कहा था मुझे अपने जिंदेगी जैसे जाहूं वैसी चीनी चाहिए अब क्यों पलट रहे हो मरने आत्मात्या करने से अच्छा है अलग होना बेवजय रिष्टों को ढोते रहने से क्या फाइदा मैंने कुछ गलत कहा था क्या हलो हाई स्वीटी कौन सा बैंक? ओ लगता है पती घर पर ही है हमें कोई लोन नहीं चाहिए, फोन रखो फोन मत काटाने तो बार-बार करूंगा कौन सा लोन है? थोड़ा ठीक से बताओ जब फोटो तुमने मुझे अलग-अलग बिंदी लगा कर भेजी थी मैंने उन्हें एक फ्रेम में जुडवा लिया है बिल्कुल इंदर धनुच लग रही है नहीं, प्रॉपर्टी लोन, गोल लोन, कुछ नहीं चाहिए मुझसे गुस्सा हो, इसलिए तुमने दिवार से सारी पेंटिंग अटा दी आपका इंट्रेस्ट रेट बहुत ज्याता है, फोन रखे, प्लीज तो मैं पता है, तुम मेरी जिंदगी की रोश्णी हो, तुम पर भाहत तरस आता है, पती के जाने के बाद मुझे फोन करना है थैंक्स हे, सीधा फोन काट दिया करो हर रोज मार्केटिंग के ऐसे कम से कम दो कॉल्स आते हैं, लोन लेने के लिए राजी करते हैं, फिर कर्जदारों के पीछे-पीछे घूमते हैं हलो हाई स्वीटी कौन सा बैंक? लगता है पती घर पर है हमें कोई लोन नहीं चाहिए, फोन रखो फोन मत कांटर तो बार-बार करूमा कौन सा लोन है, थोड़ा चीक से बताओ जब फोटो तुमने मुझे अलाग-अलाग विंदी लागार भीजी थी मैंने उन्हें एक फ्रेम में चुड़वा लिया है बिल्कुल यह तरदा नुश लग रही है नाम बाला कृष्णन, फेस्बूक नेम बाल की, कम्पुटर एंजिनियर, कॉलेश का टॉपर Microsoft या IBM में होना चाहिए था 0.2 मिलियन शेर का मालिक होता इंटरनेट पर औरतों को फसाता है यह एक तरह की मानसिक बिमारी है शराब या सिगरेट पीने जैसा इंटरनेट पर लड़कियों के साथ फ्लर्ट करता है उसके पास बढ़िया तकनिक है पहले लड़कियों का प्रोफाइल पढ़ता है फिर रिक्वेस्ट भेशता है जैसे ही वो एक्सेप्ट करती है वो सैलेंट हो जाता है धीरे धीरे उनके प्रोफाइल में दो साल पुरानी पोस्ट तक पढ़ता है कौन से हिरो के फिल्म First Day for Show देखना नहीं भूलती फेवरेट म्यूजिक डिरेक्टर, फेवरेट सॉंग, उसके फेवरेट लिरिक्स कौन से फुल की खुश्बू पसंद है वो सब कुछ पता कर लेता है अगर लड़की को मोनालेसा की पेंटिंग पसंद है तो उसी पे वो पोस्ट डालता और लड़की खुश वाव, कोई तो है मेरे जैसा वो लड़की, पोस्ट लाइक करना शुरू कर देती और उसकी पोस्ट पर आई लाइक से पता चलता कि उसने कितनी अच्छी तरह से तयारी की है उसका बाप एक बड़ी तेल कंपनी का रेटायर सी एमडी है वो उस बंगले में रहता है जो अल्टरनेट इंकम से बना है और अंजेब की तरह इसने भी अपने बाप को घर से निकाल दिया है इसकी कोई परमनन्ट इंकम नहीं है लेकिन उसका अकाउंट डेखने पर मुझे पता चला हर हफते 0.3 से 0.4 मिलियन इसकी अकाउंट में जमा होता है एक और ज़रूरी बात पिछले तीन आत्मात्याओं में पुलिस को इस पर डाउट था उस पर इंक्वारी होई लेकिन कोई सबूत ना होने की वज़े से उससे छोड़ दिया गया ये रही उसकी पूरी डिटेल्स ओके इंफोर्मिशन के लिए थांक्स या स्मार्ट है सर जरा भी एमोशन नहीं दिखाया किया है ये जानकारी डेपार्टमेंट के लिए ने कैसे कह सकते हैं डेपार्टमेंट काम की इतनी जल्दी पेमेंट नहीं करता है हलो मैथी इतनी रात में क्यों फोन किया तुमसे मिलना जरूरी है तुम कहां हो मैं मदूराई अपनी ससुराल में हूँ तीन दिन में वापस आजाओंगी क्या हुआ ओके जब वापस आओगी तो इतनी परिशान क्यों लग रही हो क्या हुआ असल में मेरी एक फ्रेंडशिप हुई थी फेस्बुक पर हाँ तुम तु जानती हो ना लाइक्स मिलने पर मुझे कितना अच्छा लगता है मैंने बेना सोचे समझे सारी फ्रेंड रिक्वेस्ट एक्सेप्ट कर ली यह हमीशा कहते हैं असल जिन्दगी में लोगों के साथ हम जितना भी हज बोल ले उसका कोई रिकॉर्ड नहीं होता लेकिन यह कंप्यूटर है यह हमारी सारी बातचीत रिकॉर्ड करता है इसलिए संभल के रहना अरे कैसी रिक्वेस्ट जो मैंने एक्सेप्ट की थी उसमें मेरी जिंदगी में उथल-बुथल मचाती मैंने असा कभी सोचा नहीं था मैं थी आखिर हुआ क्या है तुम जानते हो मुझे इंग्लिश नॉवल्स पसंद है इन्हें तो इंग्लिश आती ही नहीं है मैंने अपने फेवरेट नॉवल का कावर पेज पोस्ट किया था पांच मिनिट बाद ही उस नॉवल की उनीसवे नंबर पेज की हुपसूरत लाइन्स कमेंट्स में लेग दी है मैंने शुचा वाओ यह कौन है मेरी जैसा और इसकी कमेंट को लाइक कर दिया और मैं चाल में बास कई जब कभी बारिश होती है तो मुझे कॉफी पीने में मजा आता है बहुत महले मैंने पोस्ट में डाला था उसने भी बारिश में कॉफी पीते वे फोटो लेकर पोस्ट कर दी इसी तरह हम एक दूसरे की पोस्ट को लाइक करते रहे मैं थी तुम्हें तो गव्मेंट को लरक की हालत पता ही है एक दिन में दिवार पर टांगने के लिए कुछ रेफरेंस पेंटिंग्स ढून रही थी मैंने पोस्ट के साथ एनिबडी देर लिखकर डाल दिया यह सब नहीं नहीं चीजें कहां से लाती हो मेरा बॉइफरेंट आ लव यो टेस्ट सच में किसी को यकीन ही नहीं होगा कि यह पुलिस कोर्टर से शादे के बाद यह मेरी तारीफ कम ही करते थे मेरे अंदर उस इंसान के लिए इज़त बढ़ गई जिसने इन्हें फिर से त क्या हुआ आज तुमने कुछ पोस्ट नहीं किया नो मूड प्लीज रोज सुभे जब तक तुमारी पोस्ट नहीं देखूं मेरा तो दिनी शुरू होता उफो पती के लिए क्या बनाओ ये सोचना मुशकिल नहीं लगता जितना रोज एक पोस्ट करना मुशकिल लगता है प्लीज, वन पोस्ट, कोई चोटा सफूर, कोई पॉधा, कुछ भी, कुछ भी, तुम्हारे गवरे में जाडू है, जाडू हाँ, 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 बिल्कुल है, उसमें से एक तिली निकालो, टेबल पर रखकर उसकी फोटो के जो, और पोस्ट कर दो, मैं तिली तुम्हारे इंत जब ही घर में धूल देखती हूँ, खुशी से उचल पड़ती हूँ, कि तुम्हाओगी और मुझे पकड़ोगी, वाउ, तुम्हें सिर्फ काले बिंदियां पसंद है, किसी और रंग के बिंदी क्यों नहीं लगाती हूँ, और इस तरह कभी-कभी मैं अलग रंग की नर्था को मैसूस किया, कभी-कभी तुम्हें अबने किचिन का काम भी लैप्टॉप को सामने रख कर करती थी, थोड़ी दिर में फोन करती हूँ, तुम्हें केरला कडला करी बनाना आता है? नहीं आती, तुम्हेरी रेसेपी क्यों ही ट्राय करती हूँ, तुम्हारा पती हो जाएगा, सच में? एक पती लालो, नहीं, इतना चोटा नहीं, थोड़ा बड़ा पती लालो, करी के पत्ते लो, थोड़ा सा जीरा, दालचिनी, दालचिनी से केरल वाला स्वाद आएगा, सूपर, थोड़ा नस्दीका के बोलो, सूपर, ग्रेवी दिखाओ मुझे, लाप्टॉप के अंदर से कैसे सूँ होगे, क्यो बगवान को भी तो ऐसे चड़ाते हैं, बगवान लेते हैं और नहीं, सूपर, इसलिए नहीं कि ये मेरी रेसिपी, बल्कि इसलिए क्योंकि फेस्बुक को कोस्ते रहते हो न, वहीं से मिली है, फेस्बुक जिंदा बाद, वो अच्छे दोस्के तरह बात करता था, मैंने उसे घर आने के लिए काता था क्यों से अपने पती से मिला सकूँ, तुहारा घर कैसा है, बहुत ही छोटा सा है, हाँ अगर वो एस्पी होता त यह थो वाकही बहुत बढ़ा है, अब मुझे अपना गर दिखाव, अभ मुझे अपना गर दिखाव, अमाई गाड, वेरी सज़्ट कियो ही पेंटिंग्स तुम्हें अच्छे से लगाई है, अच्छा है न? यह बाथ रूम है क्या है बहुत छोटा है लेकिन गवर्मेंट क्वार्टर में सबसे बड़ा है पर यार बाथ रूम तो बिलकुल खाली है वहां क्या हो सकता है उसे भी सुन्दर्चियों से भर सकते है कैसे बदाता हूं सर पार्सल हमने तो कुछ नहीं मंगवाया था मैम बुकिंग एडरस तो यही का है अलड़ी बिल पेड़े क्या है इसमें इसके इंदर रूम फ्रेशनर है एक मिरिट मा दिखाईये तो मा यह मैंने ही ओर्डर किया था भूली गई थी रजनी कंदा का रूम फ्रेशनर यह तुम्हें कहां से मिला सस्पेंस हेलो अभी मत खुलना सीधा बात रूम में ले जाओ फिर कवर उतारो बटन अन करो और स्टैंड पर रख दो यह स्प्रे करेगा जरूरी नहीं कि हम अपनी हार जगय को चीजों से भरें पसंदीदा खुश्बू से भर सकते हैं अपने यादों से भर सकते हैं अपने पसंदीदा लोगों से भर सकते हैं कॉक्रोच था मा कॉक्रोच था जब मैंने उसे अपने बाथरूम में महसूस किया मैं बहुत डर गई थी तुम उसे ब्लॉग क्यों नहीं कर देती किया था वही से तो सारी परिशानी शुरू हुई हलो हाई मेरी जान ए तमीज से बात करो बीवी समझ कर अखा है क्या हो जाती है रूम फ्रेशनर से भी होता है क्या हलो तुमने मुझे ब्लॉग क्यों कर दिया पसंद नहीं हो तुम इतनी आसानी से पीछा नहीं चुड़ा सकती हो मुझसे चोरो चक्के फोन रखो चोर फिर तो मैंने जरूर कुछ चुड़ाया होगा फेस्बुक पर लॉग इन करो और मुझे एक्सेप्ट करो नहीं किया तो मैं इसे पोस्ट करूँगा और तुम्हारे पती को पता चल जाएगा कि ये लवली किस उसके लिए तो नहीं थी तो फिर ये किस के लिए थी मैंने एक्सेप्ट कर ली कोई फायदा ने और तुम्हें क्या चाहिए तुम चाहिए तुम बेवकूफ हो क्या तुम्हारा पती एक पुलीस वाला है तुम मुझे सब सच सच बता दो वो उसकी अकल ठिकाने लगा देगा देगा देखो ऐसे रोने से कुछ नहीं होने वाला मुझे लगा था कि वो एक अच्छा दोस्त है मैंने उसे अपनी बहुत सारी बाते भी बता दी है उसने सब कुछ रिकॉर्ड कर लिया है और कहता है कि मैं सब लीक कर दूँगा अगर इने पता चल गया तो मैं जिन्दा नहीं रह पाऊंगी मैं तुम्हारे पती से बात करूँ क्या नहीं नहीं प्लीज उनसे कुछ मत कहना नहीं तो बची कुछी जिन्दगी भी तबाह हो जाएगी मैं पहले ही अपने पती से आख मिलाकर बात नहीं कर पा रही अगर अगर गलती से भी पता चल गया कि मैं पुलीस वाले की बीवी हूँ, तो सब खत्म सारे डिपार्टमेंट को पता चल जाएगा, अपने पती को इस तरह से बेज़ित होते देखने से अच्छा है कि मैं माल जाओ। चल छोड़, कैसे भी अपने पती को बिना बताई से खत्म करने की कोशिश कर, जस्त थ्री डेज, बस तब तक संभाल ले, फिर मैं आ जाओंगी थिरू वलुवर कॉल स्टेट तुम्हारे अंडर आता है? यस बस क्या करना है? आप बताईये तो सही फटाफट हो जाएगा सुभा साड़े नौ बजे लेपटॉप लेकर घर से निकलता है जैसे ऑफिस जा रहा हो 9.45 पर मेट्रो स्टेशन पर पहुँच जाता है 10 बजे की मेट्रो पकड़कर केके नगर उतर जाता है कॉफी शॉप में बैठ कर हर लड़की से बात करता है जब तक कोई लड़की फस नहीं जाती तब तक बैठा रहता है और जब कोई लड़की फस जाती है तो उसे ले जाता है हलो सर हलो मैं आपको जानता हूँ आप लोयला कॉलेज के 2002 बैच के हैं न आपकी शादी त्रिपुरम कुंदरम में हुई थी राइट आपकी वेडिंग फोटोस देखी हैं मैं आपकी वाइफ का फेस्बुक फ्रेंड हूँ मैं फेस्बुक यूज नहीं करता है कहां जा रहे हैं आपका ओफिस इस तरफ है नो नो केके नगर कॉफी शॉप नो केके नगर कॉफी शॉप नो के साफ बाई चेड़ खाने करने आया या हुआ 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 ह इस पर केस दर्जिकनो साब सर आप यहां चलो जाओ यहां से चलो जाओ निकलो इसे मैं अच्छी तरह से जांता हूँ केस डाल कर इसके जंदेगी खराब मत करना बस वॉनिंग देकर छोड़ देना अज़ अज़ यहां अज़ाइगी marks वाईटा यहां मतक्राब यहां व्रफश्टा धुड़ यहां अज़ यहां प्रॉ। कि अगलम क्या चाहिए तुम्हें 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 थोड़ा वक्त हुआ वर में इरादा बदल दिया है तुम्हें अभी मिलना जाता हुआ तुम्हेसा सोच्राँ मैं वैसी नहीं हूँ अब बस करो जोबीस घंटे दे रहा हुँ तुम्हें आओ और मुझसे अकेले मिलो कितने का इंदाजाम हो सकता है नमस्कार सेर आखे बदल गया है तुम्हें अरे सेर आप से इतनी मार खाने के बाद कोई कैसे नहीं सुधर एगा मैं सुधर गया सेर अरे बैट ना सर सर अखेर बात क्या है सर वेक इंकाउंटर में किसी मुझरिम को मारना बड़ा मुश्किल है इसलिए उन्हें ठीकाने लगाने के लिए तेरी मदद ली है एक साइबर क्रिमिनल है अरे सर आप चाहते हैं कि मैं किसी को आपके लिए मार दूँ जिन्देगी बहुत कीम्ती है सर सर क्योंकि आपने उस वर्त मुझे जिन्दा छोड़ दिया था तभी तो आपसे बात कर पा रहा हूं सर हर परिशानी को बात से सुल जा सकते हैं एक बार बात तो करके देखू सर चलता हूं सर नमस्कार हालो पहले हम गलियों में छोटे मोटे चोर उचक के पकड़ा करते थे आजकल पकड़ते हैं इंटरनेट वाले हैं घर जा कर आराम से पढ़ लेना किसी भी वक्त मारे जा सकते हो मैं तुम्हें इसलिए छोड़ रहा हूं ताकि मेरी वाइफ को बता ना चले कि मैं इसके बारे में जानता हूं चलने कल ये सौदा तो आप मार पीट से पहले भी कर सकते थे सर एक बहुत कहूँ, किसी भी औरत के पास जाने से पहले, उसके बारे मैं अच्छी तरह से जान लेता हूँ यहां तक कि उसके घर वाले किस हद तक जा सकते हैं, वो भी आपकी वाइफ ने एक पूस्ट किया था A single star on shoulder is better shining than million stars on the sky तब मुझे लगा था कि आप honest officer है लेकिन लोगों से पिटवाते वक्ट जो लोग का अपने मुझे दिया तभी मैं समझ गया कि आप honest आदमी नहीं है उसी रात मैंने तुम्हारा computer hack कर लिया मैं चौक गया हजारों files, voices और लोगों के रास सर computer पर और ढूंडनी, खोजनी और निकालने के बाद तुम तो खुद ही महाचोर निकले और आपने पैसा लिया और वो भी किसी और के नाम पे इस का इस आप कौन अपने computer पर रखता है और वो HTV क्या कमाल का गाम किया है सर अगर मैं सिर्फ वो लीग कर दो न तो तुम्हारी जिंदगी तो जन्ट एक बात समझ लो सर अब से मैं तुम्हारी बात नहीं मानूगा तुम मेरी बात मानोगे रेलवी स्टेशन पर आकर तुम्हें मुझे शॉक दे दिया लेगन अब यहां जो शॉक मैंने दिया है वो अच्छा है ना शॉक नहीं दिया पकड़े कए हो अगर मैंने डिपार्टमेंट को एक एसमेस कर दिया कि तुम्हें ने कंप्यूटर है किया है तो तुम्हारी यहां से सिर्फ लाश है चाएगी जब इंसान के राज खुलते हैं तो वो बहादुरी दिखाता है पर उसका दिल अंदर से डरा हुआ रहता है तुम्हारे दिल की धड़कन मुझे यहां सुना ही दे रही है ऐसा पहली बार तो नहीं हुआ तुमने बहुत लोगों को धंकाया होगा तुम्हारी भीवी नहीं जानती कि तुम मुझसे मिल रहे हो तुम दोनों तरफ से पहच को है सर.... आज से हम दोनों धोस्ते हैं जैसे गैंकस्टर्स होते है तुम्हारी हिंमत और मेरे दिमाग के साथ हम उन सीक्रिट से करोनों कमा सकते हैं जो तुम्हारे पास रखे क्योंना हमें एक दुसरे के सुक्तुक बराबर बांट लें? नहीं तो तो पर एक ये रास्ता है? वो क्या? अगल पुलिस, बेच आप हर बार जब इसे अलग डड़की के साथ देखता था तो लगता था कुछ गड़ बड़ है सीची टीवी फुटेज धिलीट करते हैं हाँ ठीए सर कौन से कोट ले जा रहे हो किस लिए? ताकि पेल लेकर केस को खीच सके सीधा जहन्नुम जाएगा तू हलो सर नहीं बोलू तो क्या बोलू सर थोड़ा प्यार से बुलाओ न जैसे बेवकूप बुलाओ जान कहके बुलाओ मुझे बिलकुल बुरा नहीं लगेगा अगर जाने मन का हूं तो चलेगा जो डेटा मैंने हैक किया ये उसका सैंपल है जिसे प्रीप्रोग्राम्ड कंप्यूटर ने भेजा है अगर अगले तीन घंटों में मैंने इसे स्टॉप नहीं किया तो सारी आडियो फाइल्स अपने हाप मीडिया में चली जाएगी ए स्टॉप सॉप यू स्टॉप साइबर क्राइम के ज्यादा तर स्टोरी फेक होती है गवर्मेंट बालकी के कंप्यूटर स्किल का यूज सिर्फ एक गुप्त जानकारी कठा करने के लिए कर रही है उसे ब्लैक मेल करने के लिए अब उन्हें हमारी मदद चाहिए लेकिन नाक पर छोट का निशान समझ नहीं आया जो पुलिस पहले दोस्त थी वो अब दुश्मन बन गई इसने लिमिट क्रॉस की होगी क्या लगता है दोनों में से कौन जीतेगा सही की जीत होगी और गलत की हार लेकिन अगर दोनों गलत होए तो कैसी हो मेरी जान हमें मिल ला था ना अगलमा इतनी खामुशी ये आखरी वार्निंग है वो कह रहा है उसे इसी वक्त मुझसे मिलना है क्या तुम जल्दी से केके नगर वाली कॉफी शॉप में आ सकती हो मुझे बीस मिनिट लगेंगे ठीक है ठीक है बस आजाना चलो आखरी बार कोशिश करके देखती हूं मैं उससे मिलकर रिक्वेस्ट करोंगी मुझे उमीद है वो मान जाएगा लेकिन मुझे अकेले जाने में बहुत डर लग रहा है तुम भी चलो ना बाहर आटो रिक्षा में मेरा वेट करना अगर मैं पांच मिनिट में बाहर नी आई तो तुम आजाना तुम्हारे भाई को साथ ले चलो अगर उसने मेरे बती को सब कुछ बता दिया तो वो कह रहा है उसे इसी बफ मुझे मिलना है क्या तुम जल्दी से केके नगर वाली कॉफी शॉप में आसकती हो मेरे पती का फोन है अब ही मत उठाँ अगर परिशानी में तुम्हें सब कुछ बता दिया तो कर्ट कर दो अरे स्विच ओफ क्यों किया अगर एक बार भी मुझे दिया कहा ना तो जोर कथपड मारूंगी मैं तुमसे यहां कोई भीक मांगने नहीं आई हूँ मैं एक पुलीस वाले की बीवी हूँ और मैं तुम्हें यहां आखरी बार वार्निंग देने आई हूँ अभी तक तो मैंने उन्हें कुछ नहीं बताया है अगर उन्हें पता चल गया तो वो तुम्हारी हड़ी पसली एक कर देंगे महीनों तक बेट पर पड़े रहोगे मुझे पुलीस से बहुत डर लगता है गलमा खासकर तुम्हारे पती से तो मुझे बहुत डर लगता है तुमने इसकाता ने पुलीस वाले सिर्फ फिल्मों में बहदूर होते हैं असल जिंदगी में तो डर पोक होते हैं उन्हें मीडिया का डर होता है, पड़ोसियों का डर होता है कहीं वो एक्सपोजने कर दे, अपने दोस्तों से पूछे बिना वो अपना कोई भी फैसला नहीं ले सकते, तो इतनी जल्दी, पुलिस सिक्दम से बहादूर कैसे बन गई? नजदीक मत आओ, अगर मुझे होत लगाया तो, तुमने मुझे चोर का अधन, तो क्यों न थोड़ी-चोरी करी लो, प्लीज, किसी को पता भी नहीं चलेगा, प्लीज, प्लीज, गड़गडाना पुलिस वाले की बीवी पर नहीं जमता है, छोड़ो, छोड़ो मुझे, पाथी, पाथी हलो, कहम हो तुम? शॉपिंग करके घर की तरफ जा रही हुँ हलो, हलो, हान, हान, सिग्नल थोड़ा वीग है घर पहुँचकर फोन करती हूँ ओके अरे आईए आईए सर आईए धने भाग हमारे जो अब हमारे घर पदारे आईए सर आईए बैठिए नमस्ते मेरा बेस्ट फ्रेंड है मना कैसे करता आप लोगों ने तो मेरी लूटिया डूबो दी सर अब मेरी क्या उकात मैं नहीं तो उसे वो पोस दिलवाई थी थोड़ा पागल है पर मेरा कहना मान लेगा समझो आपका काम हो गया अब भागे सर बहुत लंबे वक्त से मैं आपसे ये पूछना चाह रहा था पूछो न आप ही ने मेरे वो दस करोड लिये थे न कौन से पैसे की बात कर रहे है वही पैसे जिनकी वज़े से मेरी पोस चली गई नहीं नहीं तुम्हें तो इसलिए निकाला गया है क्योंकि तुम्हारा दूसरी पार्टी के मेंबर के साथ रिलिशन था पुलीस वाले कभी भी अपनी जबान से ये नहीं बोलते कि उन्होंने रिश्वत भी है सर, एक्स मिनिस्टर कह रहा है कि हमने उसके 10 क्रोड रुपे लिए जो उसने कार के डिग्गी में रखे थे तुम्हें कोई जानकारी है? पता करता हूँ सर मुझे फोन मत करना, मैं तुम्हें फोन करूँगा अर्जेंट हो तो भी ठीक है कुछ लोग मेरे बारे में पूछेंगे पर तुम सेलवम नाम के आदमे से कभी नहीं मिले, समझ गए? अच्छा, तुम मुझे अपनी पतनी और उनके भाई से मिलवाते क्यों नहीं? जरूरत नहीं उनसे ज्यादा मैं तुम पर यकिन करता हूँ अरे भाई, दस किलोमेटर तक ट्राफिक जाम हो गया है अभी बीस किलोमेटर तक जाम लगेगा, क्या कर लोगे हाँ? रोट तेरे बाप की है जो जाम राखेगा ये जाम हटा कर दिखाओ, फिर पता चलेगा देखे, आम जंता को तकलीफ हो रही है, प्लीज अरे लाठी चार्ज का ओर्डर का है दे दिया मरने वाला उंचा केम्यूनिटी का है सर, मेरा सस्पेंशन कैंसिल करा सकते है दस लाख लगेगा, रिपोर्ट तुम्हारा पक्च में लिग देंगे सर, मैं इमानदार हूँ हम इमानदार नहीं है का? सर, इतना पैसा कहां से दूगा? वैसे तो एक इंस्पेक्टर साल भर में लगभाग दस कमाता है दस करोड़, उसमें से दस भी नहीं दोगे सर, आप ना टक बंद करिये आप इमानदार हैं ये दिखाने के लिए लोन ले रहे हैं तो पैसे वापस कैसे करोगे? याद है मैंने तुमें एक मारवाडी के बारे में बताया था? वही है ये, जो आफिसर मुश्किल में होते हैं उनकी मदद करते हैं ये आपने तो कोई डॉक्यमेंट भी साइन नहीं कर रहा है डॉक्यमेंट से क्या मैं मुझ पोचूंगा? हमारे बिजनस में जबान की कीमत होती है ये बिजनस भी विश्वास पर ही चलता है मतलब इस महीने आराम करना है? ज्यादा लालज करने वाले ही पकड़े जाते हैं जो थोड़े में खुश हैं वो बच जाते हैं छे मैने गले शटर बंद समझ गया तुम्हारा नेक्स टॉप है हलो मैडम लोन चाहिए लोन वाले का फोन है ना? नहीं मा मेरी दोस्त है मैं थी फेस्बुक पर नहीं आई ठीक नहीं किया अज जब मेरे हस्बंट खर आएंगे तो मैं उन्हें सब कुछ बता दूगी अब मैं तुम्हारा टॉर्चर नहीं सह सकती है ज़रूर बता दो नहीं तो मैं बता दूँ अगर तुम्हें मुश्किल लग रहा हो तो पहले मैं तुम्हें पोस्ट करने के लिए टॉर्चर करता था था ना चिंता मत करो इस बार मैंने पोस्ट किया है अपनो पर्सनल मेसेज चेक करो देख और बताओ कैसा लगा तुम्हारे पदी को फावर्ड कर देता हूं बात अच्छा लगेगा उसे मैंने वीडियो के एक-एक फ्रेम को रोक के देखा तो देखने में लग रहा है कि हम बहुत मजे कर रहे हैं अगलमा मैं तुम्हारे दश्मन नहीं तुम्हारे फैन हूं मैं तुमसे भीग मागती हूं प्लीज मुझे छोड़ दो, प्लीज मैंने अभी उससे वाटसप में बात की अच्छा, तुमने पूरे घर में कैमरे लगाएं अगर तुने एक पर भी उससे फोन किया नो तु भले मेरी नौकरी चले जाए तु जिन्ता नहीं पचेगा एक बात कहूं बॉस तुमारी वाइफ के लिए तुमसे कहीं बहतर तुम मैं हूं तुम चार साल तक रिलेशनशिप में थे और अब एक साल शादी को हो गया लेकिन तुम्हें जरा भी अंदाजा है कि तुमारी वाइफ को क्या पसंद है क्या तुम्हें उसकी साथवी क्लास की टीचर का नाम पता है क्या तुम्हें पता है कि उसे बारिश के वक्त कौन सा गाना सुनना पसंद है क्या तुम्हें पता है कि पूरे चन्ने में उसका सबसे पसंदीदा रेस्टरॉण कॉन सा है? क्या तुम्हें पता है कि आधी रात को वो कहां से आइसक्रीम खाना पसंद करती है और कौन सा आइसक्रीम फ्लेवर पसंद दे उसे? क्या तुम्हारे पास उसके बच्पान का फोटो है जिसमें वो बॉक्सर बेंड के अपनी सैकिल चला रही है मेरे पास क्योंकि मैंने वक्त दिया है और अच्छे से समझा है लेकिन तुमने सोने और खाने के अलाबा किया है जब तुम इतना सा काम नहीं कर सकते तुम पती क्यों बने बैठे हो उसे छोड़ दो और दूर चले जाओ वेट बोस वेट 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 खाना खाने के पहले सिर्फ जानवर ही खाने को सुमते है इंसान को इसी कोई शरूतनी पड़ती तु जानवर है और मैं इंसान मरने से पहले मेरी आखिरी इचा नहीं पूछोगे कर या बोल अभी पूरी करता हूं मरने से पहले एक वीडियो तेख रहे दो एए, एए, नए, बांकाल! एए, पहला शो थोड़ी था, ये तो बान्वेवा शो था, गबराट में कही मुझे शूट मत कर देना, नहीं तो तुमारी बीवी मून ही दिखा पाएगी, स्विस बैंक में सिर्फ पैसे नहीं रखे जाते, उनके पास डेटा सेव करने का भी लोकर है, मैंने वहीं सेव किया है, हर महीने उसे रिन्यू करने के लिए मेरा जिन्दा होना जरूरी है, और अगर मैंने वह मिस्स कर दिया, तो ये अपने आप तीन करोड़ वेब साइट पर अपलोड हो जाएगा, सोचो अगर ये सारी दुनिया को पता चल गया है, तो तुमारी इज़त कहारा जाएगी? अगर तुमारा प्रोफेशन तुमारी ताकत है, तो मेरी ताकत है कीपैट, कैमरा तुमारे बातरूम में लगाया है, जो जवान और बुजर्गों में फर्क नहीं करता है, दाजाने क्या-क्या देखना पड़ा तुमारे पापा, तुमारी माँ, क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क्या-क प्रूश करते हैं यह सब हसने कि लिक है, बस प्राइब प्रुण तुछ! मार डालो मुझे क्या तुम्हारा परिवार शर्म से मारने के लिए तैयार है अपने पती से अपने मन की बात कह पाना ये हक क्यों नहीं दे पाए मैं तुम्हें तुम ये सब अकेले कैसे कर पाओगी नहीं कर पाओगी मैं तुम्हें बताता हूँ सबसे पहले तु ये भूल जाओ कि सारी दुनिया तुम्हें भला बुरा कहेगी तुम्हारी दुनिया कौन है? वो साथे साथ अरब लोग जो धर्दी पर रहते हैं? नहीं, या जब कोई तुम्हें तुम्हारा नाम लेकर पुकारे और तुम मुढ़ कर पूछती हो, मैं तुम्हें जानती हूँ? ये वो लोग हैं जो कभी तुमसे एकाद बार मिले हैं? इन सब को मिलाकर 2000 से स्यादा लोग नहीं होगे इनके अलावा बाकी सब के लिए हम एक दिन की नियोस हैं इन 2000 लोगों के लिए लोग आत्माहत्या करते हैं, आग लगाते हैं, सहर खाते हैं अगर भविश्य में तुम्हारा कोई वीडियो स्कैंगल हो जाए बस यही सोचना कि मैं ही तुम्हारी दुनिया हूँ क्या हुआ बेटा मैंने दस मनित से दर्वाजा खोल रखा है तुम बाहर क्यों खड़े हो बेटा बात्रूम में पापा है पापा जल्दी पाहर आये अरे आ रहा हूँ ना जल्दी आये ना क्या हुआ बेटा तुम्हें ये नाहिश जोड़े क्यों नहीं देते क्या हुआ तुम्हें सिरदर्ध हो रहा है ढपाई लाकर दूमटो बрах-पा। तुम्हें कुछ बताना है मुझे भी कुछ बताना है पहले तुम काऊ नई, पेले तुम् तुम् नई लेडिस फर्स्ट अब तुम बताओ वो आई जी ने कहा है कि अब तुम्हें बाप बन जाना चाहिए बच्चों को देखोगे तो सारे टेंशन भूल जाओगे हुआ आई हुआ हुआ अरे ये क्या कर रहे हो पहर क्यों छो रहे हो मुझे बाप बनाने के लिए मुझे बाप बनाने के लिए हमारा बच्चा लकी है उसके आते ही तुमने नहीं गाड़ी खरीद दी हम जानते हैं कि उसकी बहुत सारी गर्फ्रेंड्स है लेकिन सेलवं की वाइफ भी उनमें से एक है ये एक बड़ा शौक है डोंट टॉक रबेश फेस्बुक पर फ्रेंड होने का मतलब ये नहीं है कि वो गर्फ्रेंड है तुम केस को यहीं पर छोड़ दो मैं हेंडल कर लोंगा ओके सारे नंबर तुम्हारे नेटवर्क से हटा देना ओके आई जी की तरफ से गिफ्ट ये उसका पैसा नहीं है उसका फंड अलग है तो आई जी को फोन करके थैंक यू मत करना ओके शो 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 वो परिशान हो इसे भी ज़रूरी नंबर को क्लोन कराना हो तो मुझे बता देना मैं कर दूँगा जब भी उसका फोन बजेगा ना तो साथ साथ में आपका फोन भी बजेगा आप सब कुछ लाइफ सुन सकते हैं सर्थ मुझे आपको बात बतानी है हमारे वाट्सअप ग्रूप में एक लिप आईए और उसमें का आवाज मेडम की आवाज से बिलकुल मेल खाती है तुम्हें बात करनी है या नहीं? ठीक है बोलो बोलो ना तो वो कहा है? क्यों? ताकि अंदाजा लगा सको कि हम कितनी देर बात कर सकते हैं सुभा तक कर सकते हैं दिल्ली से तीन लोग मिलने आये हैं उन्हें है हाई सर है मैंने इसे कंप्लीटली क्लीन कर दिया है अब कोई भी इसमें से कुछ भी रिट्रीव नहीं कर सकता है बौट बड़ी है अच्छा क्या तुम कल छुटी ले सकते हो मुश्किल है सर एक्ट्रिस नैन तारा से मिलना चाहोगे सर आप सच में डाइना मर्यम को जानते है वो कॉन है सर नैन तारा का असली नम यही तो है सर हम दोनों का बर्थेडे सेम डे है नवंबर 18 मैं उसका बहुत बड़ा फैन हूँ हाई वाल की सर मैं अनू आपकी फेस्बुक फॉलोर आपकी कल की योगा पोस्ट एकदम कम्माल थी आजा चल्दी चल्द अरे डर्मत सारे कैमरे बंध है आपकी हर पोस्ट को इतनी सारी लड़किया कैसे लाइक कर देती है शुक्र है कैमरे को यूपियस के साथ कनेट ने किया आप अकसार मेरे सपनों में आते हैं रेली? सर मैंने इसका लॉगिंग पासवर्ट हैक कर लिया एक मिरिट शूर सर उसने डेटा स्विस बैंक में सेफ किया है फाइल का साइज बहुत बड़ा है डिलेट होने में कम से कम चालीस घंटे लग जाएंगे पासवर्ट मांग रहा है अगल अगल मां अगल भी लगो कौन है यह उसकी गल्फरिंड एक्स्क्यूज मी बिल हलो कम से कम क्या पिची नटपिल आ सकते हो मुझे ऐसी लड़कियां पसंद नहीं जो खुछ चल कर आएं कम आन कम आन कीप ट्राइंग सर लगता है बहुत बड़ा चोर हैं हर कदम पर प्रोटेक्शन लगाया हुआ है इसे तोड़ना मुश्किल है सर वो चला गया मैं उसे और ज्यादा नहीं रोक पाई कोई रैंडम पासवर्ड लगाएं क्या यह लॉक हो जाएगा सर इसका पासवर्ड डीकोड नहीं कर पा रहा है उसके आने से पहले कुछ कर उफ लॉक हो गया सर सर, सब कुछ अपनी जगह पर रखा है वो किसी भी वक्त आ सकता है यह चल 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 जल दी चल निकलते हैं आज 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 कि अपन पासप्राइब offers इस प्राइब यह अँ़ार बाद ये वक्त अच्छा तो मेरे पीछे मेरे घर में गुशेया हूँ अलो अगलमा मैं आदे घंटे में तुमारे गहर आ रहा हूँ ने, मैं रास्ते मी हूँ मेरे साथ साथ मैं घर पर नहीं हूँ मैं तुम्हे लेंडलाइन पर फोन किया है पार इत्ती कर्मी है हाह बहुत सर, सर आप तो नयन तारा से मिलवाने वाले थे क्या हुआ तू मेरे घर में घुसा थाना अब मैं तेरे घर जाओंगा जल्दबाजी में बाइक मज चलाना अगर कहीं एक्सिडेंट हुआ और तू मर गये तो मुझे ही जिन्देगी पर उसका ख्याल रखना पड़ेगा ध्यान से चलाना तेरे आन एक इंतजार करूँगा आज़ा करा पळ्ड़ेट दूढ़ेगाजी को यहाज़ेगा प्लाना डिसाちゃ ख्याल नहीत आना ек örunn york यहाज़ आप कौन है अगल का दोस्त हूं कॉलेज के दोस्त फेसबुक फ्रेंड यह कंप्यूटर इंजीनिर है मा इसे माइक्रोसॉफ्ट से भी बुलावा आया था लेकिन इसने मना कर दिया सेल्वम से कभी मिले हो नहीं मा अभी छे महीने पहले ही तो यह दोस्त बने है मैं भी इने पहली बार ही मिल रही हूँ तुम घर सजाने के लिए मेरी तारीफ किया करते थे ना, तो फेस्बुक पर यही टिप्स दिया करते थे याद है, तुमने एक बार केरला करडल करे की तारीफ की थी ना, वो इन्ही की रेसिपी थी ओ, क्या नाम है आपका? बालक कृष्णा, प्यार से पालकी इन्हें कुछ चाय नाश्ता? अरे मैं तो भूली गए, आप लोग बाते करो तुम इतना भाग कर क्यों है? प्लीज मुझे बचालो, यह कुछ मूना खोले बोला था ना, तुम मर गए तो मुझे इसका जिन्दगी वर्धियान रखना पड़ेगा परदों से लेकर कारपिट तक सब कुछ मेरी पसंद का है इनमें से एक चीज तक नहीं बदल पाये तुम, कर भी नहीं पाऊगे अल्रेडी इस घर का इस सब बन चुका हूँ करेक्ट, करेक्ट तुम जाओ, मैं बना देती हूँ ठीक है मा तुमने नहीं किताब के बारे में जो पोस्ट किया था वो बहुत ही अच्छा था ये इंग्लिश लिटरेशर का काफी शौक रखते हैं प्लीज, प्लीज यहां से चले जाओ, प्लीज वाह, क्या एक्टिंग करती हूँ हलो प्लीज, चले जाओ ओके प्लीज, मैरी बात तुम जितनी देर लगाओगी, मुझे उतना ही खुस्सा आएगा सही कहाँ मैं बात में कॉल करता हूँ जाई तयार है बेटा अभी लेकर आती हूँ तुम दोनों एक दुसरे को बढ़ी हाटक कर दे रहे हूँ येस येस ये वही औरगानिक चाय ना जो मैंने तुम्हे बताए थी अहां ये वही है नाइस टी एक बात बताओं मैं कबसे देख रही हूँ कि सेलवं के पास अगल के लिए बिल्कुल भी वक्त नहीं है जबसे उसे फोन टैपिंग का काम मिला है वो बदल गया है तुम सच में ही चाते हो क्या सिर्फ मर्दों को इसारे अधिकार होते हैं क्या वो ही एक से ज्यादा साथी रख सकते हैं क्यों आम इस ट्रेंड को बदल दें हसने के लिए क्या रहां बास या या मेरे साथ फिर से बचसलूकी की तो यही होगा जा पहले घर तो पहुंच सुनो तैयार हो जाओ हॉस्पिटल चलते हैं रूटीन चेक अप के लिए नहीं आज रहने देते हैं मैं बहुत थक गई हूँ ठीक है सुना डर्लिंग मैंने सुना है यह आवास तुम्हारी ही है पर लोगों को मैंने कह दिया है कि यह आवास तुम्हारी नहीं है जब फोन करती हो ना तो जरा ध्यान रखा करो इस बात का होटो खाली नहीं है टेक है खुरता की स्कॉर है भूर का रहा हूँ यह तुने खुरा अभी क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ रहा इंको चल निकल निकल क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ प्रांसे दिदी, जीजु के साथ कोई जगड़ा हुआ है क्या? कुछ नहीं एक बोटल के पैसे दे दे मुझे जीजु से सब उगलवालूँगा मैं तो जान है यहां से तुम्हारी सूरत देखकर लगता है कोई सिरियस मामला है जब तक तुम नहीं बताओगे नहीं चाओँगा तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरी बीवी के नाम पर सिम्प खरिद नहीं? आई जी इसकी जान कर ये इसमें यहां पुलिस की नौकरी करने आये थे और बन गए बिजनसमेन अब नहीं बच पाएंगे तोनों की उनिफॉर्म उतार के ही दम लोंगा सुनो मैंने बहुत पीट लिया इसको आग लगा दो ओए गंजे अगर हिम्मत है ना तो मेरे फोन से अपनी पीवी को कॉल करके दिखा उसे बोल दे तो मुझे आग लगा रहा है उसी ने तो कहा है तुझे आग लगा दू सोचकर है रहान हूँ तो हमारे थाने में भी पॉलिटिशन बनना पड़ता है अगर पॉलिटिक्स नहीं करोगे तो किसी भी कीमत पर बच नहीं पाओगे कितने फोन है तुमारे पास बात कर लो मंगे इमा क्या करूं इसका जोड़ना मत उसे इसने मेरी इसद्की धच्चियां उड़ा दी सोसाइटी में मैं कहीं मुह दिखाने लाइक नहीं रही सिंदा चला दो इससे सर एक माट कितने जाली मैं है न अगर किसी को गलती से इसके बारे में पता भी चल गया रिकॉर्ड तो यही दिखाएगा कि इसमें मेरी वाइफ इन्वाल्व थी सर आप यहां हमें कंट्रोल रूम से जानकारी मिली थी कि यहां कुछ गड़ बढ़ है क्या कोई रियल एस्टेट के काम से प्रॉपर्टी ग्रूप में नहीं देख सकता जाओ ले सब तू यहां क्या कर रहा है ले तेरा मेट्रो सेशन आगया ओके मैं इंस्पेक्टर सेलवम का दोस्त हूँ उसे फोन करके थांक्यू कह देना ओके सर थांक्स अलोट पहले हीरो हो जिसने विलन को बचाया है हसो हसने के लिए तो कह रहा हूँ बस बहुत तेज और लगभग मुझे मारी दिया था फिर बचा भी लिया मुझे जिन्दा छोड़के बहुत बड़ी गलती किये माचस तुमने अठाई है अब अग मैं लगाउंगा अब अटेशी से जिए वो सामने ही वैटा है ट्रेन आने में छे मिनट बाकिये जल्दी करो काम हुआ कौन सा काम वो असल में नंदू कह रहा था कि बइशनी है वो क्यों चाहता है वो उसने नहीं बता है ठीक हमें उसे पुछता हूं झाल, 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 झाल तुम्हारा और जीजू का अचानक से ख्याल आया और मैं बिल्कुल डर गया था और वो बज़के भाग निकला किसी ने वीडियो तो नहीं लिया ना पता नहीं दीदी, जीजू जब आएंगे उन्हें सब कुछ सच-सच बता दे ना यह बात बताई तो सब कुछ बताना पड़ेगा फिर मुझे कभी माफ नहीं करेंगे क्या हुआ टीवी म्यूट क्यों है क्या बात क्या है मुझे तुम्हें कुछ बताना है रिमोट, रिमोट का है दो पुलिस ओफिसर के बीच की बातचीत लीग हो गई है यह हम सभी के लिए चोकाने वाली बात है यह क्लिप सुनिए सुन, सतीश, देखो अपने बड़े ओफिसर से डरना ठीक नहीं है लेकिन उनकी वीविया हादे पार कर देती है तुम्हें पता है कल मेरे बॉस ने क्या किया उसने पूछा हम कितने लोग प्रजेंट है मैंने का साथ लोग उसने हमें गाड़ी लेकर जाने के लिए कहा और हार्बर से छे पैकेट लाने के लिए कहा मैंने पूछा कैसे पैकेट उसकी बीवी का कपड़ों का धंदा है गदे की तरह हमें कपड़े उठा कर लाने पड़े कचरा उठाने का काम भी आजकर तरिके से चलता है पता नहीं हमारे डिपार्टमेंट को अकल कब आई की पहले वो पूलिस की नोकरी कहा कर भरती करते है और फिर उन्हें सबजी बनाने, कपड़े दोने और घर के काम में लगा देते कौन से चैनल पर? सर, सर ने बोलू तू क्या बोलू सर थुड़ा प्यार से बुलाओ न जैसे बेवकों बुलाओ, जान कहके बुलाओ सिल्वम कहां हो तुम? सर, सर आई जी बहुत गुसे में है सर, सर मैंने लेक नहीं किया सर तुम जल्दी आजाओ ऐसी कोई बात नहीं है, मैं समभाल लोगा ये क्या है, ये सब क्या हो रहा है ये सारी आडियो फाइल्स मेरी कस्टड़ी में थे ओके सर ओके ओल्राइट सर सर, ये सब मैं इन लोगों को इससे ज़ादा बेज़त नहीं कर सकता था अब इनके पास रिजाइन के अलावा और कोई आप्शन नहीं है वैल डन बाई बॉआई सर, उपर के सभी अधिकारी मुझ पर बहुत गुस्सा होंगे सर दीरे दीरे सब ठंडा हो जाएगा इससे अच्छा तू मुझे कोली मार देता अरे रे, मुझे गलत मत समझो हम दोनों तो बैचमेट है ना हमने एक साथ खाना गाया I know your family, you know my family I know your sister मुझे पता है उसे कितना दुख होगा मैं बता लगा रहा हूँ I will find out the culprit मैंने ही इसे डेप्यूट किया था तुवारे सामने से ठीक करूँगा जवाब दो यह तुमने किया ना जवाब दो यह तुमने किया ना इसने कुछ नहीं किया क्या चाहिए तुम्हे यही चाहिए ना मेरा रेजिगनेशन भट गई ना जब तक मैं यहाँ हूँ तुम्हारा कोई कुछ नहीं उखाड सकता तुम मैं टेरिंग है मान के रियल ही रहो सर हलात हाथों से निकल रहे डिपार्टमेंट दो हिस्सों में बढ़ गया है हमें क्या करना चाहिए हमें किसी ना किसी की बली तो देने ही पड़ेगी सर आज ही सर ने आपको दूर रहने के लिए के लिए अगर ये सब सीख्रेट बाहर आ गए तो लोगों का सिस्टम से विश्वास उठ जाएगा दुश्मनी बढ़ेगी कोई किसी पर यकीन नहीं करेगा सीक्रेट सीक्रेट ही रहे इसी में भलाई है इन सीक्रेट्स को हमेशा के लिए दफ में कर देता हूं क्या ले बॉस अजो अजने के लिए कह रहा हूं सिर्फ दो आडियो क्लिप लीग करने से तना भूचाल आ सकता है सोचो अगर मैंने सब कुछ लीग कर दिया तो तुम्हें कम से कम 25 साल की जेल होगी बचने का एक ही रास्ता है अपने घर जाओ अपनी बीवी से मिलो और उसके हाथ में डाइवोर्स पेपर दो और एक कॉपी में मुझे बेजो सब कुछ खत्म हो गया आसपास के लोग ऐसे देख रहे हैं जैसे हम कोई चोर हैं पूरा सोफा चीर दिया पूरा घर तबाह कर दिया तुमने किसी के ओडर पर कोई कार पिक अप की थी क्या जी हाँ सर मैंने एक लाल रंगी कार बीच के पास से पिक अप की थी उसके घर से हमें कोई पैसा बरामत नहीं हुआ है लेकिन सर्विस प्रोवाइडर से हमने लिस्ट मंगाई है वो जरूर पकड़ा जाएगा सर मैं आखरी सांस तक इमांदार रहना चाहता हूं वो भी यही कहता था लेकिन कुछ समय से ऐसा लगा जैसे उसके पास बहुत पैसा आ गया है देखिए क्या कोई ऐसा नंबर है जो आपने अप्रूण नहीं किया ओके आइविल चेक और फाइंड इट आउट उसने कहा आपने गिफ्ट दिया है चार लाग के साथ एक आपल फोन भी दिया है मैंने उसके लिए एक नंबर का क्लोन भी बनाया था तब मुझे धोका कैसे दे सकते हो सर जैसा गुरू चेला भी वैसा ही होगा ना आपने पोस्ट का इस्तमाल करके बहुतों को डराया और कमाया उसके सारी जानकारी और बातचीत इन पैन ड्राइव्स में हैं सर अगर आपको यकीन न हो तो ये आवाज आपकी है ये रहा वोईस सेर्टिफिकेट एक नए पुलिस वाले को कितना इमानदार होना चाहिए इसकी नसीहत देते हो न ये उसका प्रूफ है ये सारे नमबर मैंने ही प्रुवाइट किया है और अब पुलिस डिपार्टमेंट को सुधारने का वक्त आ गया है एक नोट तयार करो सर आप आगे चलकर डीजे भी बनेंगे तो आप जहां भी जाए नो तुम मुझे भी साथ ले कर जाएगा मेरी खुशी के लिए नहीं अपनी खुशी के लिए आपके सीक्रेट को समभाल कर जो रखता हूँ सर इतना जब करने के लिए मुझे गिफ चाहिए साथ दिन के छटी फॉरेंट टॉर की परमेशन अच्छा माँ देटी इस ट्रिप में जीजो को सब कुछ सच सच बता देना हलो कौन था कॉराइम ब्रांच अगर तू वापस नहीं आया तो मुझे वहां आना पड़ेगा कौन था आई जी सारी परिशानिया खत्म शुक्र है आप सब ठीक है अगर एप चर वापस अगर नहीं आपस बता क्यें आए जी सारी अट नहीं आना तुक्र है यह जी गार मैं तुमसे कुछ बात करना चाहता था, इसलिए तुम्हें यहां लेकर आया मैं पुलिस की नौकरी छोड़ दूँ छोड़ दो कि तो खाएंगे पिएंगे कहां से याद है मैंने एक बड़े से बिजनेस मैन पर छोटा सा अहसान किया था वो यहां एक बड़ा सा बिजनेस करने वाला है, बिल्कुल इसी रिजॉर्ट की तरह वो दस रिजॉर्ट खरीद रहा है, वो चाहता है कि मैं उन्हें चलाओं अगर हम यहीं सैटल हो जाएं तो यह अगर, जीने के लिए एक ही जिन्दगी है, एक बड़े से आइलेंड पर छोटा सा खर, एक अच्छी कार, कोई पोलीशन नहीं तुम्हें ऐसी जिन्दगी पसंद नहीं, डेड़ करोड का पैकेज, इंडियन रुपेज में तुम मुझे यहां ट्रायल के लिए लेकर आए हो, अगर तुम्हें यह पसंद आया, तभी में बिजनेसमेन को हां कहूँगा, पहले मेरी बीवी को पसंद आना चाहिए, मुझे पसंद है सुनो, मैंने कहा था न, मैं तुम्हें कुछ बताना चाहती हूँ, अच्छे, एक सेकेट, मैं जरा आई जी को एक फोन कर गया था, लगता है तो मुझे टेस्ट कर रहा है, अगर तो अगली फ्लाइट से वापस नहीं आया, तो तेरे सारे वीडियो लीक कर दूँगा, प्ल नहीं आएगा, फिर हम म्यूचिली अलग हो जाएंगे, इसलिए मैं उसे यह लाया हूँ, मुझे बिलकुल यकिन नहीं हो रहा है, मुझे जानकर गुस्सा रहा है कि मेरी तरी वानिंग के बाद भी तुम मजे कर रहा है, मेरी मेटिकेट बुकर, मैं वहा रहा रहर तुम त हलो, यह बैग, ओ, थैंक यू, मैं रिजॉर्ट चेक कर के आता हूँ, आने के बाद हम दोनों एपोर्ट चलेंगे, ओके, बाई जानो, प्रफ्ट चीन्ता मुत करो, उसे वापस आने में चार घंटे लगेंगे, सावे इसाभ लगा लिया मेननना वक्त और नजारा दोनों मेरे फेवर में है चाड़ो, चाड़ो मुझे, चाड़ो ये कामनाक हुई आज नहीं जागी है ये तुमारे बातरूम का नजारा देख देख कर जागी है अच्छा है विदेशी धरती पर हो रहा है यहां से एक नई औरत वापस जाएगी हमारे बीच यहां क्या हुआ किसी को पता नहीं चलेगा बहुत बढ़ी गलती हुई तुम्हें घर के दर्वाजे पर मिलने की बजाए फेस्बॉक के जरीय मैंने तुम्हें अपने बेडरूम में आने का रास्ता दिया तुम पर यकीन करके मैंने अपनी सिन्दिगी की बहुत बढ़ी गलती की मुझे जाने तो प्लीज तुम्हे क्या लगता है साद खटे की फ्लाइट लेकर में है तुम्हें मौफ करने आया हूं इस पेशेंट को तो मर जाना चाहिए मरना ने चाहिए डॉक्टर लाश बन कर सेंता रहे अमेरिका में जिन लोगों को पोस्ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसॉर्डर होता है खास कर जो किसी डर के कारण होता है उनकी टेंपरीरी याददाश्ट को भुलाने के लिए हम ऐसे पेशेंट को एक दवा देते हैं अगर ये दवा पेशेंट्स को लगातार दी जाए तो वो जिन्दा लाश बन जाएगा डॉक्टर ज्यादा नहीं बताते हैं यार अगर दवाई शराब में मिला कर दी जाए ना तो टोटल मेमरी लॉस सिर्फ जिन्दा लाश तुने एलोपती और आयर्वेक को मिक्स करने के लिए खादा ना कुछ ऐसी जड़ी बूटिया हैं जो जानवरों को भी नशा देती है वो पाउडर में मिक्स कर देते हैं हे मनिश सर एक मिनिट अपने सिस्टम पर जा रहा हूँ जैसे तू टेक्नोलिजी का इस्तमाल करके मेरे घर के अंदर खुसा वैसे ही मैंने तेरे बाप की इमोशन का इस्तमाल करके तेरे घर के अंदर खुसा मेरी उपन हार्सा जरी हुई है बचे खुचे दिन मैं तुम्हारे साथ गुजाता चाहता हूँ मुझे डर था कि कहीं वो मुझे गलत ना समझे इसलिए मैंने उन्हें वो इसकी सारी कर्टूते दिखाई उसने इसमें कैमरा फिट किया था और इसी से सब देखता था उसे इस समाज में रहने का कोई हथ नहीं छोड़ना नहीं उसे एक महरवारी करना उसे जान से मत वाज़ा मालकी, यह मेरे आखरी दिने मुझे पाहर पर निकाला मुझे यही रहने दो जा अंदर जा, दर्दी के पोच उसकी आँखे अच्छे से खोलकर स्कैन करवा उसे हर रोस तुम यह दबाई दोगे इससे उसका दिमाग सुननों हो जाएगा वो शान्त हो जाएगा बिल्कुल एक सिंदा लाश की तरह सर, सिलेक्ट और फाइल्स डिलीजर अब उस सौफ़ेर को चलाए जो मैंने आपको दिया है सर सर, अब इसे कोई भी रीकवर नहीं कर सकता जैसे ही किसी क्रिमिनल को लगता है कि वो शक्तिशाली है वो कमसोर होना शुरू हो जाता है मैंने उसे ये यकीन करने दिया कि वो चीत रहा है और इसी एकसाइटमेंट में मुझे पता था कि वो यहाँ आएगा जैसा सोचा था वैसा ही हुआ वो निकल चुका है कभी भी बेहोश हो सकता है उसने कहा था कि वो बेहोश हो सकता है और ये भी कि वो रिजोर्ट की तरफ जा रहा है लेकिन वो रिजोर्ट के बजाए सीधा घर पहुँचा मैं वापस भागा और जब तक मैं वहाँ पहुँचा वो बेखोश हो चुका था झाल, पुका था हुँचा था को चुका था क्योबान सबस्थ है जैसे ही हम लैंड करें तुम सीधा घर चली जाना मैं उस बिजनसमेन से मिलके हमारे प्लैन के बारे में कन्फर्म कर दूगा उसके बाद ऑफिस जाकर रेजिगनेशन दे दूगा बालकी क्या हुआ बेटे ऐसे कैसे गिर गए आपके कप्रे खराब हो गए सौरी बेटा इसे कुछ याद नहीं है इसकी यादाश जा चुकी है ये एकदम बच्चों की तरह हो गया है इसे ख़ड़े होने के लिए भी मेरी मदद की जरूरत पढ़ती है सौरी बेटा इस ओके जो भी मेमान हमसे मिलता है जरूरी नहीं कि वो हमारी यादों में रहे मैंने ऐसे नाटक किया जैसे मुझे कुछ याद ही नहीं अगल भी चुपचाप थी लेकिन मैं देख सकता था अब वो बेट फिक्र थी कभी कभी कुछ सीक्रेट को सीक्रेट ही रहने देना चाहिए ताक ही शांती बनी रहे तुम मुझे कुछ बताने वाले थी ना बताओ सोच रही थी कि जितनी जल्दी हो सके हमें यहाँ सेटल हो जाना चाहिए पता नहीं क्या जल्दी थी हमसे कहा कि सब कुछ इखटा करके ले आओ कल रात हमने उन्हें सब कुछ सौंप दिया था और आज सुबह यह चल बसे यह कार तुम्हारी है लेकिन तुम्हारी नहीं है यह पैसा तुम्हारा है लेकिन तुम्हारा नहीं है हाँ कर दो झाल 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 झाल